हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएँ, ढेर सारी बधाई आप लोग को। और चलते हैं आज हम लोग मंदिर और मैंने घर में पूजा पाठ कर ली है और उसके बाद जो है दिखाती हूँ मैं घर के मंदिर में पूजा पाठ हो चुकी है और मैंने रामायण थोड़ा सा पढ़ा है, फिर आके देखती हूँ, पढ़ती हूँ और दिखाती हूँ।
और ये लगभग टाइम बता दूँ मैं कितना हो रहा है। टाइम हो रहा होगा नौ दस बज रहे होंगे, एग्जैक्ट टाइम मुझे नहीं याद है, लेकिन नौ, साढ़े नौ, दस बज ही रहे होंगे। और इधर पे मैं नहा धो के पहले सुबह सुबह में पतिदेव को नाश्ता बना के और मैंने दे दिया था, वो टिफ़िन लेके चले गए थे। फिर उसके बाद मैंने झाड़ू पोछा किया, भगवान की पूजा वगैरह की, थोड़ा रामायण वामायण पढ़ा। और प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी के टाइम पे आप लोग भी अगर प्रेग्नेंट एक औरत हो, मेरी वीडियो देख रहे हो तो आप लोग ज़रूर ना ही नहीं ज़्यादा तो दो चार लाइन ही रामायण पढ़िएगा, लेकिन पढ़िएगा। तो मुझे घर में सब लोगों ने बोला था कि पढ़ना है, तो मैं मतलब कभी सुबह में कभी शाम को एक पेज तो पढ़ ही लेती हूँ जैसे भी करके। और मैं सोच रही हूँ इसको ऐसे पढ़ने के लिए, पढ़ती ही हूँ लगभग, जब मुझे टाइम लगता है तब मैं पढ़ती हूँ। इधर पे बाबू को नहला धुला दिया था, इसको भी साथ में लेके जाऊँगी मैं मंदिर। और इनको मैं ना शुरू से बचपन से ही बेबी जॉनसन क्रीम लगाती हूँ, आज तक लगाती हूँ। और इनको भी बोला मैंने कि आप अच्छे से भगवान जी के यहाँ मत्था टेक लो। तो इनके हाथ में वो बाती थोड़ा ऊपर कर रहे थे तो हाथ में घी लग गया, गए धो के आए और पूजा पाठ ये भी कर लिए भगवान के यहाँ पे। और मैं थोड़ा नेल पेंट लगाई हाथ में। और उसके बाद आज <laughs> नया साल है तो अच्छे से मतलब तैयार होके चलते हैं मंदिर। और हमारे यहाँ ऐसा बोलते हैं ना, मंदिर वगैरह जाते हैं तो पैर भर के ही जाते हैं। हम देखो भले ही बाहर में रहते हैं तो क्या, लेकिन हम अपनी संस्कृति नहीं भूल सकते जो हमारा होता है। और <laughs> तो रोज़ तो लगाने के लिए नहीं होता, लेकिन फिर भी त्योहार के दिन तो होता ही है। नया साल शुरू हो रहा है, भगवान जी अच्छे अच्छे से सब कुछ पार करें और यही है, और कोई तकलीफ़ ना आए किसी को परिवार में। तो चलते हैं मंदिर, जाके आते हैं। और आप लोग मंदिर गए या नहीं गए ज़रूर बताइएगा। तो इधर पे मैंने शंकर भगवान के मैं मंदिर आ गई और भगवान जी को जल चढ़ाया, जो भी भगवान ने तुलसी पत्र जो भी दिया है वो चढ़ाया। और श्रद्धा से कहते हैं ना, भगवान आपकी श्रद्धा के भूखे होते हैं, बस वही है। और यही है, पूजा पाठ कर ली मैंने। और क्या बताऊँ मैं आपको, मेरे को ना एकदम हो ही नहीं रहा था मंदिर जाने के लिए। और जैसे जैसे पता आपको दिन बढ़ता है ना प्रेगनेंसी के टाइम पे, और ये मेरा सातवां महीना चल रहा है, तो मुझे ना चलने में अनकंफर्टेबल फील होता है, इतना ज़्यादा चलने के लिए नहीं होता। थोड़ा दूर पे ही हमारे घर से मंदिर।
और मुझे ना सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है आपको मैं बताती हूँ। मेरे को ना चक्कर बहुत ज़्यादा आता है तो इसके लिए मैं ना अकेले तो कहीं भी नहीं जा पाती, कहीं भी नहीं जाती। और इधर पे राइस का प्रसाद बनाया था और वो मैं खा रही हूँ। और उसके बाद जो है मैं बाबू मंदिर आए थे, जल वगैरह चढ़ाए और हिम्मत करते करते मैं आई ही थी लेने की मंदिर जैसे तैसे। और इधर पे आप देख सकते हो आगे मैं किचन में अपने। अब बनाना है खाना मेरे को बिल्कुल भी वहाँ से आने के बाद थोड़ी देर लेटी हुई थी, मन नहीं हो रहा था बनाने के लिए, खाना एकदम से नहीं हो रहा था। पता है मेरे को ना, एक तो मन एकदम अजीब सा उल्टी उल्टी जैसा हरदम लगा रहता है। आप लोग बताइएगा क्या आप लोग के भी साथ में ऐसा होता है क्या? मेरे को ना पाँच मतलब बाबू जब मेरे पेट में था तो उस समय पे ना मेरे को पाँच महीने तक ही बस वॉमिटिंग हुई, उसके बाद से कभी कभी होती थी, डेली तो नहीं होती थी। लेकिन अभी इस टाइम में ना पता नहीं क्या हो गया मेरे को, इस बार में मेरे को हरदम वॉमिटिंग जैसा लगता है कि हमेशा मेरे को वॉमिटिंग वॉमिटिंग जैसा लगता है। और क्या ही बताऊँ मैं, जैसे लगता है कि ना कितना जल्दी से ये दिन निकल जाए, बस यही है। और इधर पे मैंने आलू बॉईल कर रखा है और ये मटर को थोड़ा सा मैंने फ्राई कर लिया है और बस मिर्ची और तेल डाल के और उसके बाद इसको, ये मेरा छोटा सा सिलबट्टा है, इस पर मैं पीस लूँगी। और फिर वही आज मैं बनाऊँगी आलू मटर की पूड़ी और खीर, बस यही बनाना और कुछ नहीं, क्योंकि मैं ना ये सब बना के ना मतलब इतनी टाइम बना लूँगी ना दोपहर में तो मेरे को ना शाम के लिए भी इजी हो जाएगा, मुझे कुछ भी बनाना नहीं है, बस यही मेरा दोनों टाइम में चल जाएगा। अभी तो मैं आपको फ़िलहाल के लिए बताऊँ, इस प्रेगनेंसी के टाइम पे ना बिल्कुल भी नहीं होता बनाने के लिए और अपना बनाया हुआ तो बिल्कुल खाने के लिए भी मन नहीं करता। और पता नहीं कैसा मेरा ये समय है ना, सच बता रही हूँ मैं, सबको ना बाहर से खाने का बहुत मन करता है, बहुत सारी चीज़ें खाने का दिल करता है, लेकिन ना मेरा पता नहीं क्या है ऐसा कि मेरे को बाहर की चीज़ें कुछ भी खाने के लिए हो ही नहीं पा रहा, उसकी महक ही नहीं बर्दाश्त हो रही है। आपको बताऊँ मैं ना मतलब पनीर उनीर की सब्ज़ी हो गया, कुछ भी, जैसे मेरे को ना इतना स्मेल आता है, मसाले वाली सब्ज़ी से इतनी महक आती है, मेरे को कुछ भी खाने के लिए ही नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता। और पता नहीं इस इस प्रेगनेंसी में क्यों ऐसा हो रहा है। पिछली बार तो ऐसा नहीं था, पिछली बार तो मतलब अच्छा ही था, जैसा भी था, पाँच महीने थोड़ा प्रॉब्लम था, लेकिन फिर भी थोड़ा बेटर फील करती थी मैं उस टाइम में। लेकिन इस टाइम में तो सातवां महीना मेरा रनिंग चल रहा है, लेकिन मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है, अच्छा वाला फील नहीं हो रहा है। तो इधर पे मैंने मसाला वगैरह बना लिया, आटा गूँध के रख लिया था और ये मैं थोड़े आटे उठा के रख दूँगी ऐसे ही फ्रिज में। और जितना बनाना है, जितना बनाना क्या सिर्फ़ दो ही पूड़ी बनानी है अभी के लिए, फ़िलहाल के लिए। दोपहर में एक बाबू खाएगा और एक मैं खाऊँगी बस। इतना ही जैसे तैसे देखती हूँ क्या है, कैसे है। तो बस दो ही बनाऊँगी और उसके बाद खीर बना दी है मैंने। खीर बना दी है अभी, लेकिन चीनी नहीं डाली है मैंने। वो लगभग पक गई चुकी है और उसके बाद यही था। बताइएगा आप लोग, अगर आप लोग जानते हो तो मतलब क्या ऐसा सबको होता है कि मतलब इतनी वॉमिटिंग किसी को होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ऐसा कोई घरेलू उपाय हो तो ज़रूर बताइएगा कि जिससे वॉमिटिंग कम हो सके। मतलब दवा से तो मुझे कोई असर नहीं पड़ता और आपको पता है मैं इसके लिए ना कितनी कितनी बार हॉस्पिटल भी जाके आ गई हूँ। मतलब बहुत तकलीफ़ होती है, <laughs> सही बता रही हूँ, बहुत ज़्यादा। बस वॉमिटिंग करके ना मुझे बहुत दिक्कत होती है। बस यही है और पता है आपको मेरे को ना बिल्कुल भी बनाने के लिए हो ही नहीं रहा था कि मैं खाना इतनी टाइम बनाऊँ, लेकिन वही होता है ना कि हम बनाएँगे ना, अपने लिए ना भी बनाओ कोई बात नहीं, लेकिन बच्चा घर में है उसके लिए नहीं बनाऊँगी तो वो क्या खाएगा बेचारा। अकेले रहने का ना बहुत दुख होता है, सच बता रही हूँ। अगर आपके पास में कोई रहता है ना तो सच में कम से कम आप आपको जब अगर नहीं बेटर फील होता तो वो आपको बना के दे सकता है खाने के लिए कुछ भी। और मेरे को ना ऐसा हो गया है ना इतने टाइम में कि बाहर से भी कुछ भी खाने का दिल नहीं होता है कि मैं बाहर से कुछ भी खाऊं। तो ऐसी चीज़ें होती हैं प्रेगनेंसी के टाइम पे शायद से। और बस यही भगवान अच्छे अच्छे से सब कुछ पार कर दे। मैं तो यही बार बार बोलती हूँ सच में किसी तरह से। और एक एक दिन बस उंगलियों पे दिन काट रहे हैं कि उंगलियों पे बस बीत रहा है, सुबह से रात रात से सुबह, बस ऐसा ही होता है। तो हमारा हैप्पी न्यू ईयर तो ऐसा रहा और कैसा रहा आप लोग का ज़रूर बताइएगा। और हम भगवान से यही प्रार्थना करते हैं, हे प्रभु सबको अच्छे से रखना, स्वस्थ रखना, मस्त रखना और हमको भी स्वस्थ रखना, मस्त रखना और कभी कोई दुख तकलीफ़ किसी की भी ज़िंदगी में ज़िंदगी में ना आए और हमारे जीवन में भी ना आए और अच्छे से अच्छा सा ये साल जाए। और बस यही दुआ, हर यही साल नहीं, हर साल अच्छा अच्छा सबके लिए जाए, हमारे लिए भी जाए और बस यही भगवान से प्रे कर सकते हैं और क्या कह सकते हैं। और आगे कौन क्या जा, कौन क्या देखा है, किसने देखा है, कोई नहीं जानता। तो ये सारी चीज़ें होती हैं और मुझे ना इतनी कमज़ोरी फ़ील होती है, इतना वीकनेस फ़ील होता है कि मैं आपको क्या ही बताऊँ, सच बता रही हूँ। मतलब पता नहीं क्यों ना, इतना मुझे फ़र्स्ट प्रेगनेंसी में तो था ही, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं मुझे जहाँ तक लगता है। शायद बहुत दिन हो गया होगा तो मैं भूल भी गई होंगी, लेकिन कोई ये सब चीज़ें कोई भूलने वाली नहीं होती है जहाँ तक कि मुझे लगता है। तो पता नहीं, भगवान जाने नहीं पता। और बस अब थोड़े दिन और रह गए हैं, यही भगवान से प्रे करती हूँ, यही भगवान जी बस सब जल्दी जल्दी से सब दिन का एक दिन हो जाए। तो बस यही था। और बाबू बोला, मम्मा, हम मंदिर गए थे ना, पापा को नहीं लेके गए। मैंने बोला, बेटा, अगर पापा कमाएँगे नहीं तो हम खाएँगे क्या? पापा ऑफ़िस नहीं जाएँगे तो हम क्या खाएँगे, आप बताओ ना। तो ऐसे ही बात हम लोग की हो रही थी, सामने सामने बैठा था और यही था। और चलते हैं, आप खाना वगैरह निकाल देते हैं। आज आलू मटर की पूड़ी और खीर बस नए साल में यही हमने बनाया था। आप लोगों ने क्या बनाया फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और कैसा लगा ये रहा आलू की पूड़ी और खीर।